कल्यान खड़े गलवली परीसर उलास नगर की सीमा पर इस्तित होने के कारण यहाँ परीसर उलास नगर महानगर पालिका तथा कल्यान डोम्योली महानगर पालिका के बीच का शेत्र है पर यहाँ परीसर हमेशा उपेक्षित ही रहता है कभी साफ सफाई का अभाव तो कभी विकास कारियों का अभाव यहां के नागरिकों की तकलीफ बने ही रहते हैं यहां तुरुष्य जो आप देख रहे हैं यह खड़े गोलोली इलाके के हैं तोक्ते तुफान आकर चला भी गया बारिष जो बड़ी मातरा में होई भी नहीं थी पर फिर भी यहां किस तिती जो है सामान ने होने का नाम ही नहीं ले रही कुछ दिनों पहले प्रशाशन की और से खबर आई थी कि बारिष से पहले नाले सफाई का कारिया 70-80% समाप्त हो गया है पर तस्वीरे हैं जो कुछ और ही कहनी बया कर रही है नाले जाम होने के कारण कई हिस्सों में नाले का पानी रास्ते पर भरा है यहां के लोगों से पता चला है कि यह पानी लगातार तीन दिन से भेरा है इसके कारण वहाणों को गंदे पानी से गुजरना पढ़ रहा है जिसके छीटे इस रास्ते में आने जाने वाले नागरिकों के कपड़ों पर पढ़ रहे है यहाँ के नागरिकों ने इसकी शिकायत स्थानिय नगर सेवक तदा सफाय मुकादमों से भी की लेकिन स्थिती जैसी थी वैसे ही है कोनार्ग अपना शहर अपनी बातें